टेक्योमेट्रिक सर्वेई, इसका आर्थ है कि जिसे हम लोग को दिस्टेंस निकलना है, ठीक है, तो नॉर्मल हम लोग क्या करेंगे, चेन या टेप यह कर सकते हैं, लेकिन बीच में कोई अबस्टेकल्स है, तो क्या होगा चेन ही हम लोग नहीं कर पाएगे, तो वैसे केस हम लोग डिस्टंस निगालने के लिए टेक्योमेटरी का यूज करते हैं तो कब-कब इसको यूज करते हैं जहां चेनिंग करना डिफिकल्ट है जहां बीच में कोई अबस्टेकल हो ब्रोकन ग्राउंड में या फिर ग्राउंड बहुत ज्यादा स्टीफ हो अब टेक्योमेटरी का यूज हम लोग नॉर्मली करते हैं इसका यूज हम लोग कंटूर मेप को बनाने में करते हैं कि जिसमें हम लोग को होरिजंटल और वर्टिकल दोनों डिस्टेंस चीओ ठीक है तीप प्लेस एबी से कितना दूरी पे है और एबी के बीच हाइड तो अब टेक्योमेटर बोलते हैं तो टेक्योमेटर क्या है एक ट्रांजित थेडलाइट वह होता है जिसको लोग 180 डिगरी प्लेन में रोटेट कर सकते हैं समझ रहा यानिक इसका तिलिसकोप अभी यहां है सपोस्ट तो फिर इसको हम लोग उल्टा भी कर सकते हैं ठीक है और होका तो तो अब गुर्ट एकुमेटर मेंने इस टेक्योमेटर में स्टेडिय डैफांग्न फीटेड होता है तो नॉन्मल ठ्र द्रेखेंगे तो क्या होगा हम लोग दीखेगा उसमें संब्स waited को श्रूंटल रोटिकल क्रोस हीश होता है ठीक है इस्टेडिया में क्या ह external focusing telescope की सिकों मुख क्या वो तो थेड़ीया त्षाड़ो लाइट ये त्षाड़ो लाइट है प्लस इसमें इस्टेडिया डेफरंग फीटेड होता है ठीक है आगे क्या है एनलेक्टिक टेलिस्कोप है इसको मुण टेक्योमीटर बोलते हैं और एक टैप के वह सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर डिस्टेंज ज्यादा है तो उसके लिए अम लोग क्या करते हैं स्टेडिया रोड क्या है इस ए रोड ऑफ वन पीस यूज़े टू फाइव मीटर्स लेंग इसमें जो अम लोग ड्युवेशन करते हैं वह बोल्ड और सिंपल होता है तो टेक्योमेटर का अलग-अलग मेथाड्स होता है तो पल है स्टेडिया सिस्टम इसमें फिक्स्ट हेर मेथाड और स्टेडिया मेथाड मोवेल हेर मेथाड और सबस्टेंस मेथाड दूसरा है टेंजेंशिल सिस्टम तीसरा है मिजर्वाइट पर मीन्स वे स्पेशल इंस्टूमन तो तीनों को में अलग लग टाइप से भी देखें हैं आगे है प्रिंसिपल और स्टेडिया थेडो लाइट तो यह किस मेथड पे काम करता है यह इस मेथड पे काम करता है कि दो सिमिलर आइसोसेलर स्ट्रेंगल में परपेंडिकुलर और बेस का हाइट क्या होता है कॉंस्टेंट होता है ठीक है तो मान लेते हैं कि O A और O B O A and O B are two rays दो लाइट का rays है जो एक सेंटरल लाइट का rays O C से equally inclined है यह एंगल A O B एंगल A O B बराबर कितना है बीटा है ठीक है तो एंगल A O C यह हो जागा बीटा बाइट थीक है तो इस प्रिंसिपल को यूज कर रहे हैं कि रेशियो परपेंडिकुलर टू बेस तो सिमिलर ट्रेंगल में तो सिमिलर ट्रेंगल कुन सा है O A 2 B 2 दूसरा सिमिलर ट्रेंगल है O A 1 B 1 तीसरा है O A B ठीक है तो ट्रेंगल है तो इसमें क्या होगा परपेंडिकुलर O C 2 बाई बेस A 2 B 2 O C 2 by A 2 B 2 एकुल होगा किसके इसका परपेंडिकुलर O C 1 by A 1 B 1 ठीक है और तीसरा ट्रेंगल ये सिमिलर ट्रेंगल है तो इसका परपेंडिकुलर O C by A B ये तीनों किसके बराबर होगा एक कॉंस्टैंट के बराबर होगा ठीक है तो वह यह है, OA और OB के बीच एंगल कितना बन रहा है, बीटा बन रहा है, तो इन ट्रेंगल OA2 और C2, इस वाले ट्रेंगल में, OA2 C2, तो इसमें 10 बीटा बाई 2, यानि पर्पेंडिकलर A2 C2 बाई बेस, OC2, फिर आगे है, OC2 is equals to, फिर यहां से मिलें क्या निकाल रहे हैं, OC2 को निकाल रहे है, OC2 equals to A2 C2 by 10 बीटा बाई 2, तो OC2 से यहां हम लोग को यह निकल लागा, ठीक है, अब आगे है यह OC2, A2 C2, तो A2 C2 is equals to, half A2 B2, इसको, तो A2 C2 is equals to half A2 B2 को इसमें डालेंगे, ठीक है, तो यहां हम लोग डाले, A2 C2 की जागा, half A2 B2, तो यह हम लोग को क्या आ जागा, OC2 by A2 B2, इधर आ यह क्या हो जागा, K, यह क्या है, constant है, ठीक है, यह constant किस पर depend करेगा, यह बीटा के value पर depend करेगा, तो normally हम लोग बोलते हैं कि टेको मीटर में यह constant handed होना अच्छी है, यह handed कब होगा, जब बीटा का value हो जागा, 34 मिना, 22.64 सकेंड, ठीक है, 0 degree, 34 मिना, 22.64 सकेंड, तो उसकेस में K का value आ जागा, यह handed, और अगर K का value handed है, ठीक है, तो एक बार देखते हैं, इसका अर्थ क्या है, O C2 by A2 B2, O C2 by A2 B2 is equals to R, I suppose, handed, तो O C2 बराबर handed A2 B2, उसी तरह यह O C बराबर, तो O C2 by A2 B2 is equals to handed, तो O C2 by A2 B2 is equals to handed, ठीक है, तो O C2 by A2 B2 is equals to handed, ठीक है, तो O C2 बराबर क्या हो जाएगा, नीक है, टाफ पर二 गिसेतों के सोगना हों हो, इसको आगे भी दिखेंगे एकशीन, तो भी आगे भी देखें, तो यहाँ पर क्या कर रहे है, टेकर मींटर है से अजी ऐसका है, तो टेक्योमीटर और स्टाफ के बिश्का दूरी जो स्टाफ इंटर सेफ्ट उसके हेंड़ इसको आगे भी देखेंगे लाइन अब साइट को जोरी नहीं हो हमेशा वो होरिजॉंटल हो इन्कॉज लाइन अफ साइट भी हो सकता है यानिकि टेक्योमीटर को हम लो हमेशा यहां हमारा टेक्योमीटर है तो इसके से में को क्या करना पड़ेगा टेक्योमीटर को इंकलाइन डेडिंग्स लेना पड़ेगा आगे हम लोग डिस्टेंस एलिवेशन फर्मॉला निकालिंग होरिजॉंटल साइड्स करें तो सबसे पहले क्या है कि हम लोग एसी बी यह क्या है यहां पर कहीं है टेक्योमीटर को फिट किया है और हम क्या कर रहे हैं यहां पर स्टाफ को कहीं रखें तो इन दोनों की बीच का मको दूरी निकालना है तो स्टेडिया दुघ है और एक हॉय है है ये टीन के इंटरसेफ्ट है ये और यह C, BCA क्या है, डाफ्रांग का टॉप फेर, यह Axial हेर या Middle हेर और यह Bottom हेर, यह AB क्या है, Stadia Interval, कि यह Hair और यह Hair की बीच का डिस्टेंस कितना है, वो क्या है, IC denote कर रहे हैं, और यह Staff Intercept क्या है, AB, SS को denote कर रहे हैं, Focal F क्या है, Focal Length of Objective Length, तो हम लोग जो Telescope यूज कर रहे हैं, उसमें दो Length रहता है, यहाँ वाले Length को हम लोग बोलता है, Objective Length और इस वाले Length को हम लोग बोलता है, I-Piece, तो F है, Objective Length का, Focal Length, अब F1 क्या है, Horizontal Distance between Optical Center of Objective Length and Staff, ठीक है, तो Optical Center, वो Center of Length को हम लोग नॉर्मली क्या बोलता है, अप्टिकल सेंटर होता है, यहाँ से कोई भी Light Trace अगर पास होगा, वो Undeviated पास होगा, ठीक है, बाकि कहीं से अगर पास होगा, तो उसमें कुछ Deviation आएगा, F1 क्या है, तो Optical Center से स्टाफ के बीच का, Horgental Distance हो ठीक है, F2 क्या है, कि यह Objective, यह Telescope का Objective है, यहाँ जो Lens है, Objective Lens उसका Focus Point है, और Telescope का कहीं Center Line होता है, जिसको हम लोग Ground में Transfer करते हैं, इन दुनों के बीच का Distance है, इसको हम लोग D से दिनोट के हैं, Small D से ठीक है, और फिर कहीं पर यहाँ पर Stadia Hairs है, यह फिटर्ड है, यहाँ पर Stadia Difference है, तो इसके Objective के Center से, यह Focus से, यहाँ तक के Distance को हम लोग F2 बनाए हैं, और वहीं बता रहे हैं, तो Optical Center और Center of, Optical Center और यह Tachometer के Center को, ठीक है, यह Small D Distance नोट कर रहा है, और Capital D क्या है, कि यहाँ से जो Ground Point को में लोग Transfer करते हैं, वहाँ से ले करके, जहाँ पर हम लोग रखे हैं स्टाफ को, यह Distance, DM को यही Distance निकलना है, यही पताएगा, कि हमारा यहाँ से यहाँ तक कितना दूर है, दो इस्टेशन की बीच का दूर है, कितना है, ठीक है, D क्या है, और General Distance of the Star from Vertical Axis of the Instrument, और M है Center of Instrument, तो यह दोनों ट्रेंगल, यह ट्रेंगल, A, O, B, और यह ट्रेंगल, O, B, A, इन दोनों ट्रेंगल क्या है, सिमिलर ट्रेंगल है, ठीक है, तो सिमिलर ट्रेंगल में क्या होगा, यह दिस्टेंस, यह वर्टिकल डिस्टेंस है, ठीक है, तो यह दिस्टेंस, F2 by F1, F1 by F2, ठीक है, यानि कि इन दोनों ट्रेंगल में लोग देख रहा है, और इस ट्रेंगल में, तो यह दिस्टेंस, O, C, और यह स्मॉल O, C, ठीक है, तो इस दिस्टेंस by इस दिस्टेंस, तो इसी कम लोग इधर लिखे है, F1 by F2 is equal to, similar ट्रेंगल में है, यानि यह दिस्टेंस, यह दिस्टेंस by यह दिस्टेंस, is equal to this by this, F1 by F2 is equal to S by, IS क्या है, staff intercept है, I क्या है, stadia interval है, ठीक है, तो lens formula हम लोग जैसे कि जानते हैं, 1 by F is equal to 1 by F1 plus 1 by F2 होता है, तो दुनों साइट्स को F F1 से multiply करेंगे, तो हमारे पास आएगा F1, यह F plus F1 by F2 dot F, और हमको F1 by F2 is equal to S by I, यहां से पता है, तो F1 is equal to हो जागा, F plus F1 by F2 हो जागा, S by I, F, ठीक है, आफ फिर देखाँ, यह D जो है, यह distance है, कहां से कहां तक, यही तो total distance है, जो हमको miser करना है, तो यह F1 plus D, यह large D बराबर F1 plus small D, तो हम लोग क्या किये है, यहां लिखे large D बराबर F1 plus small D, F1 हमको already यहां से पता है, तो F1 में value डाले, F plus S by F plus D, यह फिर इसको solve किये, यह यह को एक जगह में F plus D लिखे, और फिर यह इसको F by I, S plus F plus D किये, ठीक है, तो यह हमारा एक constant होगा है, क्यों, क्योंकि किसी भी objective lens जो है, हमारा टेकोमेटर में fitted, उसका focal length constant है, और इस्टेडिया इंटर्वल जो यहां पर है, यानि कि इनके और इनके यह distance, यह तो constant रहेगा, इस्टेडिया डैफ्राग में है, तो यह दुनों क्या है, constant होगा, और यह F plus D, यानि कि focal length of objective, plus यह D क्या है, optical center of objective, objective से instrument का center point, यह दोनों भी constant है, ठीक है, तो यह दोनों भी constant होगा, तो इसी को हम लोग लिखे हैं, F by I को, K लिखे हैं, और C के जगर क्या लिखे हैं, F plus D, तो यह हमारा distance formula निकल गया, इसको हम लोग यूज करके क्या कर सकते हैं, station A और station B के बीच का distance निकाल सकते हैं, तो इसी equation को क्या बोलते हैं, distance equation, constant K equals to F by I को हम लोग बोलते हैं, multiplying constant, और constant F plus D को हम लोग क्या बोलते हैं, additive constant, तो basically tachometer में हम लोग क्या करते हैं, यह suppose हमारा tachometer है, यह हमारा objective lens है, यहाँ पर कहें center of instrument है, इसको vertical axis of tacholite भी बोलते हैं, vertical axis of tachometer, यहाँ पर हमारा कहें stadia diaphragm fitted है, यहाँ पर I piece है, तो suppose यह station A है, जहाँ distance measure करना हम लोग एक staff लगाते हैं, और यहाँ से एक intercept लेता है, ठीक है, इसके corresponding यह और इसके corresponding यह, तो हम लोग क्या करते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, कि टेक्यों meter से देख के, यह staff interval को निकालते हैं, तो दोनों reading है, हमारा objective lens आई पीस में, यहाँ पर हमको दीख जाएगा, कि यहाँ कितना है, सब्सक्राइब यहाँ 3 meter है, यहाँ पर 2 meter है, तो staff interval हो जाएगा, 1 meter, बस फिल कुछ हमको नहीं करना है, इस formula में बैठाना है, तो k हमको पहले से पता रहेगा, s के जगह हम लोग 1 लिखेंगे, प्लस c भी पहले से पता रहेगा, तो हमको horizontal distance मिल जागा, ठीक है, तो यही हो जागा horizontal distance between station a and b,